Classless addressing जो है उसी डिप्लीशन ऑफ एड्रेस को कम करने के लिए हमने Classless Addressing की स्कीम जो है वो बनाई है। और क्लास एड्रेस, Classless Addressing की स्कीम क्या कहती है कि इसमें बजाय इसके कि आप जो है वो प्रीफिक्स लेंथ को फिक्स रखें, यहाँ पे वेरिएबल लेंथ ब्लॉक्स जो है वो क्रिएट किए जा सकते हैं। यानी the prefix length can be 0 और अप टू 32, यानी हम एक एड्रेस का ब्लॉक भी बना सकते हैं, दो का भी बना सकते हैं, चार का भी बना सकते हैं और up to two raise to power thirty two का भी ब्लॉक बना सकते हैं। As long as the number of addresses in are in the power of 2, then our address space will be divided into consecutive blocks जो कि हमें यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। Uh, instead of making the address space, address space, uh, to a certain, uh, number of bits, हम उसको वेरिएबल कर देते हैं, जिससे हमारे पास ये फ्लेक्सिबिलिटी आ जाती है कि हम किसी भी ब्लॉक साइज़ का एक ब्लॉक जो है वो बना सकते हैं। Classless Addressing को नोटेशन जो है वो इस्तेमाल की जाती है जिसको हम साइडर कहते हैं। CIDR stands for classless inter domain routing. Classless inter domain routing का मतलब ये है कि ये वाली नोटेशन जो है वो इस्तेमाल की जाती है क्लासलेस एड्रेसेस को शो करवाने के लिए। ये नोटेशन है क्या, हम IP address लिखते हैं इस तरह से और उसके आगे एक स्लैश लगाते हैं और फिर नंबर ऑफ बिट्स जो कि फिक्स की हुई हैं वो लिखते हैं। जैसे आपको यहाँ पे एड्रेसेस नज़र आ रहे हैं, जिसमें अगर स्लैश के बाद 8 लिखा हुआ है तो इसका मतलब है पहली 8 बिट जो है वो आपकी प्रीफिक्स है। स्लैश के बाद 25 लिखा हुआ है तो इसका मतलब है कि आपके पास पहली 25 बिट्स जो हैं वो प्रीफिक्स की बिट्स हैं, यानी उससे आगे जितनी भी बिट्स होंगी वो आपकी नोड की बिट्स कहलाएंगी। अब Classless Addressing के अंदर हम ब्लॉक एलोकेशन जो है वो कर सकते हैं, यानी हम अपनी मर्जी से कोई भी ब्लॉक जो है वो किसी को भी असाइन कर देते हैं। अब क्योंकि IP addresses जो है वो, अ, सेम है और उसको असाइन करने के लिए हमारे पास internet corporation for assign numbers and new, uh, numbers and names जो है वो आई कैन के नाम से एक ग्लोबल अथॉरिटी है जो कि असाइन करती है IP addresses को। अब ये वो वाले IP addresses हैं जो कि ग्लोबली या स्टैटिकली इस्तेमाल किए जाते हैं और आई एस पीज़ जो आपको इंटरनेट की सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं वो इनसे एक ब्लॉक ऑफ एड्रेस जो है वो एलोकेट करवाते हैं। तो हाँ, यानी हम इंडिविजुअली वहाँ से एक IP address I can से नहीं ले सकते, बल्कि हम आई एक I S P से लेते हैं, बल्कि और I S P जो है वो आई कैन से एक IP address का ब्लॉक जो है खरीदती है। <clears throat> टू और IP address का ब्लॉक जो है उसको असाइन करवाने के लिए, असाइन करने के लिए दो रिस्ट्रिक्शन जो है वो हमने, अ, उसके ऊपर अप्लाई की जाती है, जिनमें पहली रिस्ट्रिक्शन जो है कि आपका ब्लॉक जो है उसके नंबर ऑफ एड्रेसेस जो होते हैं वो 2 की पावर होने चाहिए।
अगर टू की पावर होते हैं, क्योंकि हमने प्रीफिक्स लेंथ जो है वो हमें मालूम नहीं है, तो हम प्रीफिक्स लेंथ को मालूम करने के लिए ये वाला फार्मूला इस्तेमाल करते हैं, जिसमें हम 32 minus log base two of n जो है वो ले रहे हैं। N stands for our number of addresses in a block. तो अगर एन जो है वो टू की प्रॉपर पावर नहीं होगा तो हमारे पास प्रीफिक्स लेंथ के लिए एक होल नंबर नहीं आएगा। दूसरा रिस्ट्रिक्शन ये है कि हम फर्स्ट एड्रेस जो भी किसी भी network के अंदर हम इस्तेमाल कर रहे हैं वो उसके नंबर ऑफ एड्रेसेस के ऊपर एक ब्लॉक के अंदर नंबर ऑफ ब्लॉक, जैसे अगर हम 64 एड्रेसेस के लिए एक ब्लॉक बना रहे हैं तो पहला एड्रेस जो उसकी डेसिमल फॉर्म में होगा वो must be divisible by number of addresses जो कि एन है हमारे पास। इसी की एक एग्जांपल देखते हैं, जैसे एक आईएसपी जो है वो थाउजेंड ब्लॉक्स का एड्रेस जो है वो थाउजेंड एड्रेसेस का एक ब्लॉक रिक्वेस्ट करती है, तो थाउजेंड क्यों के एक टू की पावर नहीं है तो उसको टेन ट्वेंटी फोर एड्रेसेस जो है वो अलॉट कर दिए जाते हैं। अब ये टेन ट्वेंटी फोर एड्रेसेस जब अलॉट हो चुके हैं तो हम यहाँ से हम प्रीफिक्स लेंथ जो है वो कैलकुलेट कर सकते हैं। प्रीफिक्स लेंथ कैसे कैलकुलेट करेंगे, वही फॉर्मूला है हमारे पास। हम यहाँ पे एन कैलकुलेट करने के लिए thirty two minus log two of ten twenty four लेंगे, जो कि हमारे पास आता है थर्टी टू माइनस टेन, जो कि ट्वेंटी टू होगा। अब आईएसपी जो है वो उसको एक अवेलेबल ब्लॉक जो कि है हमारे पास यहाँ पे 18.4.12.0 जो कि पहला एड्रेस है, यहाँ से उसको एक ब्लॉक असाइन कर देती है जो कि इससे आगे एक हज़ार चौबीस एड्रेसेस मिल जाएंगे। अब वो कैसे, अब हम कैसे पता करेंगे कि पहला एड्रेस जो है वो आपका divisible by number of total addresses है, तो हम उस एड्रेस को डेसिमल में कन्वर्ट करते हैं। अभी हमने देख, शुरू में बात की थी कि IP addresses जो है वो 256 बेस नंबर होते हैं, तो उसको हम कैसे कन्वर्ट करेंगे, जैसे हम बाइनरी को डेसिमल में कन्वर्ट करते हैं उसी तरह से करेंगे कि हम हर एक पोजीशन के ऊपर जो आपके पास नंबर है, जैसे ज़ीरो है तो ज़ीरो जो है वो आपके पास ज़ीरो पावर के ऊपर है, तो हम यहाँ पे उसको 256 raise to the power zero के साथ मल्टीप्लाई करते हैं, ऐड करेंगे 12 into two raise to power six, two fifty six raise to the power one, फिर उसको ऐड करेंगे 14 into two fifty six raise to the power two और फिर 18 into two fifty six raise to power three. तो ये हमारे पास ये वाला नंबर आता है जो कि पूरी तरह से डिवाइड हो जाता है आपके पास 1024 के ऊपर। तो अगर तो वो पूरा पूरा डिवाइड हो जाए तो ये एक लीगल ब्लॉक है, और अगर वो पूरा पूरा डिवाइड ना हो on the value of n जो कि हमारे पास टोटल नंबर ऑफ एड्रेसेस होंगे, तो वो एक वायबल ब्लॉक नहीं है, तो हमें किसी और जगह से ब्लॉक असाइन करना होगा।
अब एक IP address जो कि आपको एक ब्लॉक में से मिलता है, हम वहाँ से कुछ इन्फॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं और वो इन्फॉर्मेशन हम यूज़फुल होती है किसी भी एक ब्लॉक को डिस्क्राइब करने के लिए। वो इन्फॉर्मेशन क्या क्या है? अगर आपको एक IP address और उसका जो प्रीफिक्स लेंथ है वो मिल जाए, एक IP address क्योंकि उसके साथ प्रीफिक्स लेंथ जो है वो मालूम उसके साथ होगी, तो हम उससे टोटल नंबर ऑफ एड्रेसेस जो कि उस ब्लॉक के हैं हम उसे कैलकुलेट कर सकते हैं। वो कैसे कैलकुलेट करेंगे? यो जो हमारे पास ये फॉर्मूला मौजूद है जिसमें हम n into two raise to the power thirty two minus prefix की लेंथ जो होगी उसको माइनस करेंगे, तो बाकी जो पावर हमारे पास बचेगी वो हमारे पास टोटल नंबर ऑफ एड्रेसेस होंगे जो कि एक ब्लॉक में है। और उसी एड्रेस को अगर हम बाइनरी में कन्वर्ट करें और लेफ्ट मोस्ट बिट जो होंगी जो कि हमारे पास प्रीफिक्स होंगी उनको छोड़ के बाकी सारी को ज़ीरो कर दें तो हमारे पास पहला एड्रेस आ जाएगा। और वही वही तरीका दोबारा दोहराएं और बाकी सारी बिट्स को हम वन कर दें तो हमारे पास आखिरी एड्रेस जो है वो आ जाएगा। अब ये पहले और आखिरी एड्रेस के ऊपर जोर क्यों दिया जा रहा है? क्योंकि पहला और आखिरी एड्रेस जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है किसी भी ब्लॉक के अंदर, क्योंकि आपका पहला एड्रेस जो होता है वो network एड्रेस कहलाता है जो कि network को आइडेंटिफाई करता है। और जब भी हम राउट कर रहे होते हैं पैकेट्स को तो जो डेस्टिनेशन network है वो हमेशा network एड्रेस से जाना जाता है और ये वाला एड्रेस किसी भी दूसरे होस्ट को या नोड को असाइन नहीं किया जाता। उसी की एक एग्जांपल यहाँ पे हमारे पास मौजूद है कि आपके पास एक क्लासलेस एड्रेस यहाँ पे गिवन है जिसके साथ जो प्रीफिक्स लेंथ है वो 27 लिखी हुई है। तो इसी को अगर हम कैलकुलेट करें वही फॉर्मूला के साथ तो हमारे पास टोटल नंबर ऑफ एड्रेसेस आते हैं 32। 32 अगर एड्रेसेस आ चुके हैं तो हम यहाँ से अभी उसी को इस्तेमाल करके जो एड्रेस है वहाँ से हम जो फर्स्ट एड्रेस और last address of the block जो है वो एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। फर्स्ट एड्रेस हमारे पास ये है और उसकी बाइनरी रिप्रेजेंटेशन हमारे पास यहाँ नज़र आ रही है। अब इस बाइनरी नोटेशन के अंदर हम क्योंकि 27 बिट्स जो है वो फिक्स्ड हैं तो हम पहली 27 बिट्स को सेम रहने देते हैं और आखिरी जो पाँच बिट्स बचती हैं उनको हम ज़ीरो ज़ीरो कर देते हैं, जो कि हमारा नंबर आता है 64 और ये ही हमारा ब्लॉक का पहला एड्रेस है। और यही तरीका हम दोबारा से दोहराएंगे, उसी एड्रेस की पहली बिट्स जो 27 है उनको सेम रहने दें और आखिरी बिट्स को वन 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 कर दें तो नंबर आएगा हमारे पास 95 जो कि है last address of the block. तो इसी तरह से हम इस तरह एक एड्रेस से इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं।
यही इंफॉर्मेशन हम एड्रेस मास्क से भी एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। एड्रेस मास्क हम पीछे जान चुके हैं कि ये वो नंबर होता है जो कि प्रीफिक्स लेंथ वाली प्रीफिक्स लेंथ की जो जितनी भी बिट्स होती हैं उनको वन कर दे और बाकी सबको ज़ीरो कर दे तो हमारे पास एड्रेस मास्क आ जाता है। अब इसी एड्रेस मास्क से हम तीन एक्सट्रैक्ट इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं जो कि है number of addresses, first address और last address. First number of block, number of addresses in a block को हम कैसे लेंगे? एन जो है वो हमारे पास होगा, जो भी हमारे पास मास्क है उसका हम कॉम्प्लीमेंट लेंगे और उसमें एक ऐड कर देंगे तो जो भी जवाब आएगा वो हमारे नंबर ऑफ एड्रेसेस होंगे। यहाँ पे हमारे पास मास्क जो है वो उसी पुरानी एग्जांपल को दें तो पहली जो सात ट्वेंटी सेवन बिट्स थी वो हमने वन कर दिए, जो कि हमारे पास ये ब्लॉक आता है, ये वैल्यू आती है जो कि बाइनरी में हमें नज़र आ, डेसिमल में नज़र आ रही है। और फिर हम उसी का कॉम्प्लीमेंट ले लें, इसको अगर हम कॉम्प्लीमेंट लेते हैं तो हमारे पास ये नंबर आता है और उसके बाद हम उसमें एक ऐड करते हैं, एक जब हम उसमें ऐड करते हैं तो उसका कॉम्प्लीमेंट लेने से हमारे पास नंबर आता है, नंबर आता है जी थर्टी वन, और उसमें जब हम एक ऐड करते हैं तो टोटल नंबर ऑफ एड्रेसेस जो है वो हमारे पास थर्टी टू नंबर आता है। <clears throat> लास्ट और फर्स्ट एड्रेस के लिए हमने क्या करना है, लास्ट और फर्स्ट एड्रेस के लिए, फर्स्ट एड्रेस के लिए हमें वही एड्रेस मास्क हम उठाएंगे और उसको मास्क, वही नंबर हम उठाएंगे और उस नंबर को हम मास्क के साथ कॉम्प्लीमेंट करेंगे। जो भी हमने IP address पहले मिला है उसको बाइनरी में कन्वर्ट करेंगे और फिर मास्क के साथ उसका एंड जो है वो, एंड का मतलब ये है कि जो भी दो कंसेक्यूटिव बिट्स होती हैं, दो बिट्स हैं, अगर दोनों वन होंगी तो हमारा जवाब जो होगा वो वन होगा। और आखिरी एड्रेस को एक्सट्रैक्ट करने के लिए हम उसी एड्रेस को बाइनरी में कन्वर्ट करते हैं और अपने मास्क का कॉम्प्लीमेंट लेके, एड्रेस मास्क का कॉम्प्लीमेंट लेके उसका और जो है वो ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे। तो उसकी एग्जांपल हम यहाँ पे देख रहे हैं। सबसे पहले एड्रेस है हमारे पास, <clears throat> वही एड्रेस है जो कि हमारे पास ब्लॉक में पहले था, one six seven dot one nine one nine nine one seventy dot two eight, और इसको हमने बाइनरी में कन्वर्ट कर लिया। इसी तरह मास्क है हमारे पास, पहले ट्वेंटी सेवन बिट्स हैं, तो अब हमारे पास इसका binary form of the mask भी आ गई है। तो इसको हम फर्स्ट एड्रेस के लिए इन दोनों को एंड करेंगे, यानी पहली दो बिट्स देखें ज़ीरो और ज़ीरो, तो ये वापस हमारा जवाब ज़ीरो आ जाएगा, वन और ज़ीरो तो ये इसका जवाब हमारे पास ज़ीरो आ जाएगा और वन सिर्फ उसी सूरत में होगा जब दोनों बिट्स जो होंगी वो वन होंगी। तो इसी तरह से जैसे ये वाली बिट जो इसी तरह से हमारे पास जवाब जो है वो ये वाला आ जाएगा, जो कि आपको अगर याद हो तो पिछली फॉर्म की तरह पहली बिट्स जो है वो कांस्टेंट है और आखिरी वाली बिट जो कि नोड की बिट्स हैं वो सारी ज़ीरो हो चुकी हैं, जो कि हमारा पहला एड्रेस आ गया। दूसरी सूरत में हम क्या करेंगे, उस मास्क का नॉट लेंगे जो कि हमारे पास यहाँ पे मौजूद है और फिर उसका और ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे। जब दोनों में से एक भी वन हो तो हम उसको वन कर देंगे। तो यहाँ पे हमारे पास ये वाला नंबर आ गया जो कि 167.199.170.95 है, जो कि last address of the block है। तो अब ये इंफॉर्मेशन हमने सिर्फ एड्रेस मास्क से एक्सट्रैक्ट की है। अब क्योंकि हमारे पास IP addresses जो है वो ब्लॉक्स की सूरत में हम अप्लाई करते हैं, तो हम IP addresses को I can जो है वो अपनी पूरी एड्रेस स्पेस को डिवाइड कर रहा है इंटू स्मॉलर ब्लॉक्स और उसको I S Ps को असाइन कर रहा है। और I S Ps जो है वो भी खुद से किसी भी IP address की रेंज को मज़ीद छोटे ब्लॉक्स के अंदर डिवाइड कर सकती है, जिसको हम सब नेट्स कहते हैं। सब नेट जो होते हैं ये एक ग्रांटेड रेंज ऑफ एड्रेसेस को मज़ीद डिवाइड करके छोटे एड्रेसेस ब्लॉक के अंदर डिवाइड करना जो है उसको सब network कहते हैं या सब नेट्स कहते हैं। और सब नेटवर्किंग जो है वो सेवरल सब ब्लॉक्स हम बना सकते हैं, सब networks बना सकते हैं और हर सब network के मज़ीद छोटे network जो है वो बना सकते हैं और इसकी कोई लिमिट जो है वो नहीं है और किसी भी आई, कोई भी I S P जितने चाहे सब networks जो है वो क्रिएट कर सकता है। अब सब नेट को डिज़ाइन करने का मेथड जो है वही है जो कि हमने ब्लॉक एलोकेशन के अंदर पढ़ा है कि सबसे पहले जो सब network के अंदर नंबर ऑफ एड्रेसेस हैं वो पावर ऑफ टू होने चाहिए। पहला जो रूल है वो यही है। दूसरा रूल ये है कि आपकी प्रीफिक्स लेंथ जो है वो उसको कैलकुलेट करने का फॉर्मूला ये दिया हुआ है, तो हम यहाँ से प्रीफिक्स लेंथ जो है वो कैलकुलेट कर लेते हैं। अब यहाँ पे प्रीफिक्स लेंथ जो है वो देखें, ये एन नहीं है बल्कि सब network का प्रीफिक्स लेंथ है। और तीसरा रूल वही है कि आपका पहला एड्रेस जो है वो नंबर ऑफ टोटल एड्रेसेस के ऊपर डिविजिबल होना चाहिए। और इसको हम मेक श्योर कर सकते हैं कि अगर हम सबसे पहला जो सबसे बड़ा ब्लॉक है वो असाइन पहले कर दें तो हमारे पास एंड पे जो नंबर बचेंगे वो हमेशा total number of address space जो हमारे पास जो नंबर ऑफ एड्रेसेस हमने असाइन करने होंगे उसके ऊपर डिविजिबल होगा।
छोटी सी एग्जांपल यहाँ पे दी हुई है कि एक ऑर्गेनाइजेशन जो है वो एक एड्रेस ब्लॉक जो कि यहाँ से शुरू हो रहा है, ये वाले एड्रेस से वो मिलता है और ऑर्गेनाइजेशन जो है वो उसको तीन सब ब्लॉक्स के अंदर डिवाइड करना चाहती है, जिसमें पहला ब्लॉक जो है वो टेन एड्रेसेस का, दूसरा साठ एड्रेसेस का और तीसरा जो है वो वन ट्वेंटी एड्रेसेस का होना चाहिए। तो हम सबसे पहले इस ब्लॉक को देखते हैं कि ये ब्लॉक जो है इसका क्या मतलब है, ये ब्लॉक में क्या चीज़ें हमारे पास अवेलेबल है। सबसे पहले ब्लॉक से हम तीन चीज़ें IP Address से तीन चीज़ें एक्सट्रैक्ट करते हैं। पहली क्या है, नंबर ऑफ़ एड्रेसेस। तो हमारे पास फार्मूला अवेलेबल है, जितनी भी प्रीफिक्स लेंथ है उसको 32 में से माइनस करके 2 की पावर ले लें तो 32 माइनस फोर ट्वेंटी फोर जब वो 8 बचता है, तो टोटल एड्रेस स्पेस जो कि हमारे पास अवेलेबल है वो 256 है। फर्स्ट एड्रेस जो है वो आपके पास ज़ीरो ये हमारे पास दिया हुआ है, और लास्ट एड्रेस हम उसमें 256 जो कि बेस फिर ट्वेंटी टू फिफ्टी सिक्स में अगर हम उसको ऐड करेंगे तो ये 255 आ जाएगा। फिर आते हैं हम पहले ब्लॉक के ऊपर जो कि सबसे बड़ा ब्लॉक है, और ब्लॉक एलोकेशन जो कि हमने पहले बात की है कि हम सबसे बड़े ब्लॉक से शुरू करते हैं। पहला ब्लॉक जो है वो 120 एड्रेसेस का है और 120 जो कि 2 की पावर नहीं है तो हम उसको 128 ब्लॉक्स जो है 128 एड्रेसेस असाइन करते हैं। इसी तरह प्रीफिक्स लेंथ कैलकुलेट करने के लिए हम वही फार्मूला इस्तेमाल करेंगे, 32 माइनस लॉग ऑफ 128 जो कि नंबर ऑफ एड्रेसेस होंगे, और ये हमारे पास नंबर आ जाएगा भाई टू ट्वेंटी फाइव। ट्वेंटी फाइव का मतलब ये है कि हम जो पहला एड्रेस है वो कैलकुलेट कर सकते हैं with the fixing first 25 bits, और फिर बाकी सारी बिट्स को एक दफ़ा ज़ीरो करेंगे और एक दफ़ा वन करेंगे तो हमारे पास फर्स्ट एंड लास्ट एड्रेस आ जाएगा। अब यहाँ पे लास्ट एड्रेस हमारे पास ये आ रहा है zero fourteen point two four point seven four point one two seven और आगे हमारे पास ट्वेंटी फाइव बिट्स जो है वो फिक्स्ड है। दूसरा एड्रेस जो है, दूसरा ब्लॉक जो है वो सिक्सटी एड्रेसेस का है, तो हम उसको सिक्सटी फोर एड्रेसेस और हमारी जो प्रीफिक्स लेंथ आएगी वो ट्वेंटी सिक्स आएगी। अब यानी कि पहले जो छब्बीस बिट्स होंगे वो फिक्स्ड होंगे और बाकी सारी बिट्स जो है वो हम नोड के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो क्योंकि 127 तक हमने एक ब्लॉक जो है वो असाइन कर दिया है तो बाकी तमाम ब्लॉक्स जो है वो कंसेक्यूटिव होने चाहिए। तो नेक्स्ट एड्रेस जो है वो हमारे पास आता है 14.2474 और 128। तो यानी हमने पहली 26 बिट्स जो है उसको फिक्स कर दिया है। तो पहली 26 बिट्स फिक्स करेंगे तो बाकी जो हमारे पास बचती हैं, बाकी जो छः बिट्स बचती हैं हम उनको एक दफ़ा ज़ीरो करते हैं और एक दफ़ा वन करते हैं, तो हमारे पास ये दो नंबर्स आते हैं जो कि हमारे पास फर्स्ट और लास्ट एड्रेसेस हैं, जो कि 128 से लेके 191 तक है।
तीसरा ब्लॉक जो कि 10 एड्रेसेस का है तो 10 हम उसको असाइन नहीं कर सकते, तो हम 16 बिट्स जो है वो 16 एड्रेसेस जो है वो असाइन करेंगे। तो उसके लिए हमारे पास प्रीफिक्स लेंथ होनी चाहिए 24। तो 24 जो है, ट्वेंटी, सॉरी, 28 एड्रेसेस की, अ, जो है वो इसकी प्रीफिक्स लेंथ होगी 28 बिट्स की। तो 91 तक हमने एड्रेस जो है वो असाइन कर दिए थे, तो उसके बाद 92 जो है होगा हमारा सेक-, अ, नेक्स्ट एड्रेस होगा और वहीं से हम जो है अपना पहला और लास्ट एड्रेस, अ, एक्सट्रैक्ट करते हैं। तो पहला एड्रेस हमारा ब्लॉक का 192 पे एंड होगा और दूसरा आखिरी ब्लॉक, आखिरी एड्रेस जो होगा वो 207 पे एंड होगा। अब मज़ीद हम इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं क्योंकि हमारे पास टोटल एड्रेस स्पेस जो थी वो 256 थी, तो बाकी सारे नंबर जो कि हमने असाइन किए हैं उसको माइनस करते हैं तो जो हमारे पास एंड पे नंबर बचता है जो कि 48 है, ये हमारे पास टोटल रिमेनिंग एड्रेसेस हैं जो कि हम मज़ीद असाइन कर सकते हैं। तो सी I D R जो सीडर, अ, जो स्ट्रेटजी है ये एड्रेस एग्रीगेशन के तौर पे भी काम करती है। यानी इसी एग्जांपल को अगर हम देखें तो I S P ने ओरिजिनली ये वाला ब्लॉक असाइन किया था इंटरनेट से, जो भी ट्रैफिक आ रही है वो I S P तक इन एड्रेसेस के ऊपर आ रही है जिनके ऊपर पहले 24 बिट्स जो हैं वो फिक्स्ड है, लेकिन उसको मज़ीद डिवाइड किया गया, किया गया है। अभी हमने देखा उसको 3 ब्लॉक्स में डिवाइड किया है, जिसमें एक में 25 बिट्स हैं जो कि फिक्स्ड है, एक में 26 बिट फिक्स्ड है और एक में 28 बिट फिक्स है। अब ये इनर कॉन्फ़िगरेशन जो है वो हिडन है फ्रॉम the internet, और इंटरनेट के ऊपर से जो भी ट्रैफिक आएगी वो हमेशा इन एड्रेसेस के ऊपर आएगी और बाद में I S P इसको ब्लॉक्स के लिहाज से इसको कहीं पे भी ट्रांसफर, ट्रांसमिट कर सकती है, किसी भी ब्लॉक के अंदर उसको सेंड कर सकती है। तो ये एक एग्रीगेशन की स्ट्रेटजी है जिसको, अ, सी, अ, सीडर के ज़रिए, अ, इम्प्लीमेंट किया जाता है। यानी एक ब्लॉक ऑफ एड्रेसेस जो है उसको कंबाइन करके एक बड़ा ब्लॉक जो है वो बन जाता है और वो ब-, जो राउटिंग होती है वो हमेशा बड़े ब्लॉक के ऊपर की जाती है और बाद में उसको छोटे डिवाइड, अ, एड्रेसेस के ऊपर डिवाइड कर दिया जाता है। ओके, तो क्लासफुल एड्रेसेस के अंदर भी हमारे पास कुछ ऐसे स्पेशल एड्रेसेस हैं जिनको हम, अ, अ, असाइन नहीं करते बल्कि उनको स्पेशल पर्पस के लिए फिक्स किया हुआ है। जिसमें सबसे पहला एड्रेस जो है ये 5 डिफरेंट, अ, एड्रेसेस हैं, जिसमें पहला एड्रेस है दिस होस्ट एड्रेस जो कि 000 ये वाला नंबर होता है जिसको हम होस्ट एड्रेस कहते हैं। और जो भी पैकेट के अंदर ये वाला एड्रेस लिखा होगा, होस्ट एड्रेस होगा, वो हमेशा क्लाइंट के अंदर ही रहेगा और कभी भी उससे बाहर नहीं जा पाएगा। दूसरी टाइप है आपके पास लिमिटेड ब्रॉडकास्ट एड्रेस। तो ये ब्रॉडकास्ट एड्रेस ऐसे एड्रेस होते हैं, ऐसा एड्रेस है, ये ए सिंगल एड्रेस है बल्कि ब्लॉक नहीं है, ऐसा एड्रेस है जिसके ऊपर जब भी एड्रेस, जब भी कोई पैकेट ट्रांसमिट किया जाता है जिसके अंदर ये डाटा, ये डेस्टिनेशन एड्रेस मौजूद हो पैकेट के अंदर, वो हर एक नोड के ऊपर जो कि network के ऊपर कनेक्टेड है उसको फॉरवर्ड कर दिया जाएगा। लेकिन आमतौर पे राउटर जो होते हैं इस एड्रेस को ब्लॉक करके रखते हैं ताकि फ्लडिंग से बचा जा सके। तीसरा आपके पास एड्रेस है loop back address. Loop back address ये वो एड्रेस है जो कि हमेशा one two seven dot zero dot zero dot zero और जो भी पैकेट इस एड्रेस के ऊपर लिखा होगा ये हमारे पास ब्लॉक है जो कि इस एड्रेस से शुरू होता है। अब माइंड you ये सिंगल सिंगल एड्रेस नहीं है बल्कि ब्लॉक है। इसके ऊपर जिस भी पैकेट के ऊपर इस ब्लॉक का एड्रेस मौजूद होगा, इस ब्लॉक में से कोई भी एड्रेस मौजूद होगा, वो हमेशा होस्ट के अंदर ही रहेगा। और इस एड्रेस को हम आम तौर पे क्लाइंट सर्वर जो मशीन्स हैं वो सॉफ्टवेयर है उसको सिमुलेट करने के लिए बल्कि टेस्ट करने के लिए इस्तेमाल करते हैं इन अ सिंगल मशीन। फिर आते हैं हमारे पास प्राइवेट एड्रेसेस। इसमें चार ब्लॉक्स हमारे पास अवेलेबल हैं जिनमें जिनके ये पहले पहले एड्रेसेस हैं। ये वो एड्रेसेस हैं जिनको आमतौर पे लैंस को इम्प्लीमेंट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और आखिरी है हमारे पास मल्टीकास्ट एड्रेसेस, और ये हमेशा रिजर्व किए जाते हैं फॉर मल्टीकास्ट ट्रांसमिशन, यानी एक ही एड्रेस के ऊपर अगर आप मल्टीपल डिवाइसेस को कनेक्ट करवाना चाहते हैं तो उस वहाँ पे हम मल्टीकास्ट को इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि आपके पास आ, केबल का कनेक्शन होता है तो आपके पास सिंगल एक IP address है और जो भी आप ट्रांसमिट करते हैं वो तमाम डिवाइसेस तक पहुंच जाएगा।